खबर इंदौर से है, जहां एमआईजी पुलिस ने भाजपा नेता और उसके लिस्टेड गुंडे साथी सहित तीन लोगों से ट्रक धोखाधड़ी मामले में पूछताछ शुरू कर दी है। आरोपियों पर दस्तावेजों में हेराफेरी कर ट्रक अपने नाम करने का आरोप है। सोमवार को कोर्ट ने तीनों आरोपियों को दो दिन की रिमांड पर पुलिस को सौंपा है। इन्होंने देवास से किसी फर्जी नाम पर ट्रक खरीदा और बेचवाल को भरोसा दिया कि लोन की किस्तें भर देंगे। बाद में इसे अपने नाम कराकर कबाड़ में बेच दिया। किस्तें नहीं भरने से वसूली वाले मूल ट्रक मालिक जिसने बेचा था धमका रहे हैं। उसकी शिकायत में फर्जीवाड़ा खुला। एमआईजी थाने के एएसआई मुनेंद्र कुशवाहा के मुताबिक घटना 25 जून 2021 की है। देवास निवासी राकेश मालवीय से ईरान पुत्र यूसुफ निवासी इशहाक कॉलोनी ने मजहर खान बनकर ठगी की। इमरान ने राकेश का ट्रक अपने नाम करवा लिया। बाद में उसे कपिल पुत्र अशोक तिवारी निवासी छावनी और इरफान उर्फ सामू जी पुत्र गम्मू निवासी श्रीनगर की मदद से ट्रक को कबाड़ में बेच दिया। इस मामले में लोकायुक्त ने कबाड़ का कारोबार करने वाले व्यापारी की शिकायत पर सिपाही नरेंद्र और श्याम पर कार्रवाई की। एसआई राम शाक्य की भूमिका संदिग्ध होने पर उसे भी सस्पेंड कर दिया था। पुलिस के मुताबिक कबाड़ी ने पूछताछ में कपिल और अन्य साथियों के नाम बताए थे। सभी आरोपियों से और खुलासे होने की संभावना है। पुलिस को शंका है कि पूरा रैकेट कपिल ही संचालित कर रहा था। कपिल तिवारी के भाजपा के कुछ नेताओं ने नजदीकी संबंध है। वह भाजपा के व्यापारी प्रकोष्ठ में भी रह चुका है। 2013 में कपिल तिवारी को मुंबई पुलिस ने लूट का सोना इंदौर के व्यापारियों को बिकवाने के मामले में गिरफ्तार किया था। इस आरोप में उसे मुंबई पुलिस ने जेल भेज दिया था। एक अन्य मामले में कपिल पर भंवरकुआं पुलिस ने एक व्यापारी ने ब्लैकमेल करने पर धमकाने की शिकायत दर्ज कराई थी। पुलिस के मुताबिक कपिल के पिता अशोक ने भी नारायण पनवार की 2008 में हत्या कर दी थी। इस मामले में वह जेल में था। कुछ समय बाद कोर्ट ने उसे उम्र कैद की सजा सुनाई थी। कपिल के और साथियों की भूमिका की थी एमआईजी पुलिस जांच कर रही है।